एक बार अरुन के कॉलेज में आतंकवादी हमला हो जाता है और आतंकवादी सभी स्टूडेंट्स और टीचर्स को बंदी बना लेते हैं तब ही अरुन अपनी invisibility device की मदद से invisible हो जाता है और invisible होकर आतंगवादियों की gun ले लेता है और वो उसे shoot भी नहीं कर पाते हैं। उन्हीं समझ ही नहीं आता कि उनके साथ ये क्या हो रहा है। सभी लोग ये देख के हैरान हो जाते हैं। सभी students और teachers जब अपने सामने guns और pistols को हवा में उड़ते हुए देखते हैं तो उन्हें लगता है कि ये कोई चमतकार है। जब आतंगवादियों के पास कुछ भी नहीं बचता तो सभी students और teachers उनपर attack कर देते हैं। और इतने में ही पुलेस आके उन्हें arrest कर लेती हैं। और अरुन वहाँ से चला जाता है।